दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel ChittauriyaClasses में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सी टेट का चैप्टर फर्स्ट, जो ज्यामिति है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, ज्यामिति को geometry भी कहा जाता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि geometry शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा, ज्यामिति शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के geometry शब्द से हुई है, जो कि दो शब्दों से मिलकर बना है, जियो प्लस मैट्री, जिसमें जियो का अर्थ है पृथ्वी तथा मैट्री का अर्थ है मापना, अर्थात इसे हम भूमापन भी कहते हैं। भूमापन का अर्थ भूमि के मापन में होता है, यानी कि ये भूमि के मापन में प्रयोग इसका सर्वोत्तम हुआ था। यूक्लिड के अनुसार geometry का उल्लेख मिस्र में, बेबीलोन में, चीन में, भारत में, यूनान में आदि कई देशों में मिलते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि हमें सबसे पहले geometry के अंदर जो पढ़ना है वो चैप्टर कुछ इस प्रकार है। हमारा पहला पॉइंट है रेखाएँ, दूसरा पॉइंट है कोण, तीसरा पॉइंट है त्रिभुज, चौथा पॉइंट है समरूपताएँ। जी हाँ दोस्तों, समरूपताओं में हम कोण और त्रिभुज बाकी सारी समरूपताएँ पढ़ेंगे। अगला पॉइंट है हमारा सर्वांग समताएँ, उसके बाद चतुर्भुज, चतुर्भुज के बाद वृत्त, जीवा एवं स्पर्श रेखा। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ये सारे पॉइंट आपको बहुत ही बारीकी से समझने के लिए मिलेंगे। इसमें यूपी टेट, एसएससी और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में बारीकी से पूछे जाने वाले सभी प्रश्नों का हम यहाँ अध्ययन करेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले पॉइंट रेखाओं की तरफ। दोस्तों देखना ना भूलिएगा हमारे अगली वीडियो में कोण। इस वीडियो में हम बात करेंगे रेखाओं की तथा हमारे अगले वीडियो में हम बात करेंगे कोण की। बात करते हैं रेखा की। रेखा यानी कि लाइन। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, एक ऐसी लकीर जो दोनों दिशाओं में बढ़ती जाए और इसका कभी अंत ना हो। दोस्तों अगर मैं चाहूं तो इसको और बढ़ा सकता हूं, जितना चाहे उतना, इसका कभी अंत नहीं होगा। इसे दोनों दिशाओं में आप जितना चाहें उतना आपका, आप इसका प्रसार कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं। कहने का तात्पर्य है, दो बिंदुओं के बीच के पथ को रेखा कहते हैं। यदि हम अपनी दैनिक भाषा में कहना चाहें तो ये दो बिंदुएँ हैं, माना मैंने पहला बिंदु P तथा दूसरा बिंदु Q। तो दो बिंदुओं के बीच P और Q के बीच का जो पथ है उस पथ को हम रेखा कहेंगे, या अर्थात एक ऐसी लकीर, एक ऐसी लकीर मित्रों जो दोनों दिशाओं में बढ़ती जाए, जिसका हम कितना भी जितना चाहें उतना प्रसार कर सकें, उसे हम रेखा कहते हैं। अर्थात रेखा का कभी अंत नहीं होता, इसके दो बिंदुओं को आप कहीं तक भी ले जा सकते हैं। अब हम आपको ट्रिक बताएंगे, एक ऐसी धमाकेदार ट्रिक जिससे आपको रेखाओं के प्रकार आसानी से याद हो जाएंगे। हम आपको बता दें कि ये ट्रिक हमने खुद तैयार की है, ये हमारी बरसों की मेहनत के बाद तैयार हुई ट्रिक है। तो ट्रिक देखेंगे, ये लिखा है यू एल पी, आप इसका मतलब नहीं समझ पा रहे होंगे, मैं आपको बता दूं इसका अर्थ है उत्कर्ष लर्नेबल पॉइंट, यानी कि उत्कर्ष द्वारा बनाए हुए महत्वपूर्ण स्मरणीय तथ्य। ट्रिक है हमारी दोस्तों सवक्षे उ समा अस्मा तिर्यक। अब आप कहेंगे पता नहीं ये क्या लिख दिया है, तो मैं दोबारा बता दूं, सवक्षे उ समा अस्मा तिर्यक। आपको ये पांच बार रिपीट करना है दोस्तों, फाइव टाइम्स रिपीट। अगर आप इसे पांच बार बोलेंगे तो इस ट्रिक के माध्यम से आपको सारी रेखाएं ऐसे ही याद हो जाएंगी। आप बच्चों को भी उंगलियों पे रेखाएं रटा सकते हैं। तो अब मैं आपको बता दूं ये सवक्षे उ समा अस्मा तिर्यक है क्या। स का अर्थ है सरल रेखा, व का अर्थ है वक्र रेखा, सरल रेखा यानी कि स्ट्रेट लाइन, व का अर्थ है वक्र रेखा यानी कि कर्व लाइन, छ का अर्थ है क्षैतिज रेखा, उ का अर्थ है ऊर्ध्वाधर रेखा यानी कि वर्टिकल लाइन, क्षैतिज रेखा मीन्स हॉरिजॉन्टल लाइन, समा का अर्थ है समांतर रेखा यानी कि पैरेलल लाइन, असमा का अर्थ है असमांतर रेखा मीन्स कन्वर्जिंग लाइन, तिर्यक का अर्थ है मित्रों ट्रांसवर्सल लाइन। अब हम आपको बता दें कि ये होती कैसी हैं, तो हम देखेंगे सवक्षी का पहला अक्षर स, स से बना है सरल रेखा स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन में बता दूं आपको एकदम सीधी होती है। दूसरा वक्र रेखा कर्व्ड लाइन, कर्व्ड लाइन टेढ़ी मेढ़ी होती है, ऊपर नीचे जिग जैग फॉर्म में होती है। आर एस रेखा ये एक वक्र रेखा है। क्षैतिज रेखा का अर्थ है हॉरिजॉन्टल लाइन, जैसे कि टी यू रेखा V W X Y Z A, ये चारों रेखाएं क्षैतिज रेखाएं हैं। ऊर्ध्वाधर रेखा यानी कि वर्टिकल लाइन की बात करें हम तो ये ऊपर की ओर होती हैं, इन रेखाओं को हम ऊर्ध्वाधर रेखा कहते हैं। आप देखें ए बी C E C D E F, ये रेखाएं ऊर्ध्वाधर रेखाएं हैं। आप अच्छे से देख सकते हैं, ए बी रेखा, सी डी रेखा और ई एफ रेखा ये ऊपर की तरफ होने के कारण ये ऊर्ध्वाधर रेखाएं हैं। हम आगे बढ़ते हैं। समांतर रेखा means parallel line. Parallel line हम आपको बता दें, जैसे कि K L M N O P समांतर, अर्थात जिस रेखा के बीच का अंतर समान हो वो समांतर रेखा कहलाती है। मैं आपको बता दूं, जैसे के एल और एम एन, यदि इन दोनों के बीच की दूरी दो सेंटीमीटर है तो इन दोनों के बीच की दूरी भी दो सेंटीमीटर होगी। यदि इनके बीच की दूरी तीन सेंटीमीटर है तो इसके बीच की दूरी भी तीन सेंटीमीटर होगी। कहने का तात्पर्य है, समांतर रेखा अर्थात जिस रेखा के बीच का अंतर समान हो समांतर रेखा कहलाती है। आगे बढ़ेंगे, असमांतर रेखा यानी कि कन्वर्जिंग लाइन। कन्वर्जिंग लाइन का अर्थ है वह रेखा, देखिए जैसा आपने विलोम शब्द पढ़े होंगे उसी प्रकार समान असमान, यानी कि इस रेखा में अंतर समान होता है और इस रेखा में अंतर समान नहीं होता। जैसे कि इन दोनों के बीच की दूरी दो सेंटीमीटर है तो यहाँ तीन, यहाँ चार, यहाँ पाँच, छः, सात, नौ। मित्रों ये दूरी बढ़ती ही जाएगी। इन रेखाओं के बीच का जो अंतर होगा वो समान नहीं होगा, इसलिए हम इसे समांतर रेखा कहेंगे। अब बात करते हैं तिर्यक रेखा की। तिर्यक रेखा अर्थात ट्रांसवर्सल लाइन, तो दो रेखाओं को काटती हुई तीसरी रेखा तिर्यक रेखा कहलाती है। ए बी और सी डी को तिर्यक रेखा ई एफ काटती है। आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम चर्चा करेंगे कोण की। धन्यवाद।